Hello students, today we shall continue the chapter Straight Lines of class 11th Mathematics. This is part 2. In this video lesson we shall learn about slope of a line. किसी भी लाइन का स्लोप क्या होता है आज के इस वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं एक लाइन है L और ये लाइन L जो है वो positive direction of x axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करते हुए एंगल थीटा बना रही है। यानी कि ये जो एंगल थीटा है it is measured in anti clockwise direction from the positive direction of x axis. तो इस एंगल थीटा को जो है हम कहते हैं इंक्लिनेशन ऑफ द लाइन, यानी जो लाइन है उसका ओरिएंटेशन हम इस एंगल थीटा से डिसाइड कर सकते हैं। तो the angle theta made by the line L with positive direction of x axis and measured anti clockwise is called the inclination of the line. Obviously this angle theta will be in between 0 degree and 180 degree. अब इस एंगल थीटा की टर्म्स में हम slope of the line define कर सकते हैं। If theta is the inclination of a line L, then tan theta is called the slope और gradient of the line L. यानी इस लाइन L का जो स्लोप है वो हम इस एंगल थीटा की टर्म्स में डिफाइन करते हैं और जो स्लोप होता है उसको हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। तो slope of the line, slope of the line is equal to tangent of the angle theta, where theta is the inclination of the line. और इस एंगल थीटा को हमें किस तरह से मेजर करना है, positive direction of x axis के साथ ये लाइन L जो एंगल बनाती है और वो जो एंगल है वो हम मेजर करेंगे इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो उस एंगल थीटा का जो टेंजेंट होता है this is called slope of the line. तो ये तो हुई definition of slope of a line. अब इसमें हम दो एक्सट्रीम केस आसानी से कंसीडर कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक लाइन है और वो लाइन जो है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है। सपोज ये लाइन है और ये this line is parallel to x axis, तो इस लाइन एल का जो स्लोप है वो हम आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। Slope of the line will be equal to tangent of the angle made by this line with the positive direction of x axis. लेकिन ये लाइन एक्स एक्सिस के साथ जीरो डिग्री एंगल बना रही है तो स्लोप हो जाएगा टेन जीरो डिग्री यानी कि जीरो। तो कोई भी line which is parallel to x axis या जो खुद एक्स एक्सिस उसका स्लोप जो है वो जीरो होता है। और इसी तरह से मान लीजिए कोई दूसरी लाइन है और वो जो लाइन है वो वाई एक्सिस के पैरेलल है यानी परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस है। तो ऐसी स्थिति में ऐसी लाइन, सपोज ये लाइन जो है वो एल डैश है, तो इस लाइन का जो स्लोप है M will be equal to tangent of the angle, ये जो एंगल बनेगा positive direction of x axis के साथ, ये बन रहा है 90 डिग्री, तो ये 90 डिग्री कर दें तो m equal to tan 90 degree और ये हो गया इन्फिनिटी, जिसको हम नॉर्मली कहते हैं not define. तो any line which is parallel to y axis, उसका जो स्लोप है वो not define होता है, उसको हम इन्फिनिटी भी कह देते हैं। तो ऐसे इसी तरह से वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस इटसेल्फ उसका स्लोप भी इन्फिनिटी हुआ और एक्स एक्सिस का जो स्लोप है वो हो गया जीरो। तो ये दो एक्सट्रीम केस है। अदरवाइज कोई भी लाइन जो एक्स एक्सिस के साथ कुछ एंगल बना रही है, जैसे मान लीजिए कि ये है और ये कुछ एंगल बना रही है, सपोज ये एंगल अल्फा है, तो इसका कुछ स्लोप होगा और वो स्लोप जो है m will be equal to tan alpha. अब यहाँ पर भी दो संभावनाएँ हैं कि सपोज ये जो लाइन है वो positive direction of x axis के साथ जो एंगल बना रही है वो एंगल अल्फा जो है एक्यूट एंगल है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर स्लोप पॉजिटिव होगा क्योंकि tan alpha will be positive because alpha is an acute angle. लेकिन मान लीजिए कि कोई लाइन है और ये line positive direction of x axis के साथ ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है, सपोज बीटा, और beta is greater than 90 degree, तो ऐसी स्थिति में जो स्लोप होगा, इसका जो स्लोप होगा एम डैश, वो हो जाएगा टेन बीटा, लेकिन बीटा चूँकि ऑब्ट्यूस एंगल है so tan beta will be negative, तो स्लोप will be negative. तो अगर स्लोप नेगेटिव है तो इससे हमें पता लगेगा कि वो जो लाइन है वो positive direction of x axis के साथ ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है, और अगर उसका स्लोप पॉजिटिव है, लाइन का स्लोप पॉजिटिव है, तो इसका मतलब हुआ कि जो लाइन है वो positive direction of x axis के साथ एक्यूट एंगल बना रही है। अब एक क्वेश्चन करते हैं, find the slope of the line which makes an angle of 30 degree with the positive direction of y axis measured anti clockwise. जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है और जो positive direction of y axis के साथ ये कोई लाइन है और this line is making an angle of 30 degree measured anti clockwise, anti clockwise direction में मेजर करते हुए ये जो लाइन है वो इसके साथ 30 डिग्री एंगल बना रही है। तो इस लाइन का जो स्लोप है, इस लाइन का स्लोप क्या होगा, ये क्वेश्चन में पूछा है। अब जो स्लोप होता है, slope m, m will be equal to tan theta, और theta is the angle measured, uh, with the positive direction of x axis. तो ये थीटा ये हुआ। अब इसमें सबसे पहले तो हम इस एंगल को निकाल सकते हैं। ये जो एंगल है ये भी 30 डिग्री हो गया क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो ये 30 डिग्री है और ये 90 डिग्री है। तो theta will be equal to the sum of these two angles because it is the exterior angle of this triangle. तो exterior angle is equal to the sum of interior opposite angle, so this angle will be equal to the sum of these two, और ये है 30 डिग्री और ये दूसरा वाला जो एंगल है वो है 90 डिग्री, तो ये हो गया 120 डिग्री।
तो ये जो लाइन है this line is making an angle of 120 degree with the positive direction of x axis measured anti-clockwise in the anti-clockwise direction. So यहाँ थीटा की वैल्यू जो है हम रखेंगे 120 डिग्री। अब हम tan 120 डिग्री की वैल्यू आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of trigonometry. इसके लिए इसको लिखेंगे 180 डिग्री माइनस 60 डिग्री। अब चूंकि ये सेकंड क्वाड्रेंट है तो इसमें टेन नेगेटिव होता है तो ये हो जाएगा माइनस टेन सिक्सटी डिग्री, और ये जो टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है root three. So slope of this line will be equal to minus root three. तो इस तरह से हमें ये ध्यान रखना है कि लाइन का किसी के साथ भी एंगल दिया हुआ हो, हमें ज्योमेट्रिकली वो line positive direction of X axis से कितना एंगल बना रही है उसे फाइंड आउट करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग फिर हमें स्लोप फाइंड आउट करना है, क्योंकि स्लोप जो है उस एंगल थीटा का टेंजेंट लेने पर हमें प्राप्त होगा। अब हम लाइन का स्लोप फाइंड आउट करेंगे यदि उस लाइन पर दो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स हमें दे रखे हों। Slope of a line when coordinates of any two points on the line are given, यानी लाइन पर दो पॉइंट्स है उनके कोऑर्डिनेट्स हमें दे रखे हैं, तो उनका हम उस लाइन का स्लोप हम कैसे फाइंड आउट करें। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं लाइन एल है और this line is making an angle theta, और पहला केस कंसीडर करते हैं, ये जो एंगल थीटा है वो सपोज एक्यूट एंगल है और इस लाइन पर दो पॉइंट हमने लिए हैं, एक तो है एक्स वन वाई वन, दूसरा पॉइंट है एक्स टू वाई टू, और ये दोनों जो पॉइंट है इनको ज्वाइन करते हुए ये लाइन है, या यूं कहें कि इस लाइन पर ये दोनों पॉइंट है। अब हम इस लाइन का स्लोप फाइंड आउट करेंगे। अब ये लाइन जो है एंगल थीटा बना रही है positive direction of X axis के साथ, जो यहाँ शो हो रखा है, और ये जो एंगल है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर किया जाएगा। अब ये जो एंगल थीटा है, अब यहाँ हम देखें सबसे पहले इस पॉइंट P से और एक पॉइंट Q है। सबसे पहले पॉइंट Q से हम Y x axis पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं, तो ये परपेंडिकुलर हो गया क्यू आर, और इस क्यू आर पर हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं पॉइंट P से, तो ये हो गया पी एम। तो P M will be perpendicular on Q M. एक तो ये 90 डिग्री है, तो यहाँ ये राइट ट्रायंगल हम बना सकते हैं, और यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर इधर भी ड्रॉ करते हैं, इधर भी हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देते हैं। अब यहाँ पर जो है ये पॉइंट P के कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन, तो ये एक्स वन वाई वन का मतलब हुआ कि पॉइंट P तक पहुंचने के लिए हम पहले O से यहाँ तक आएंगे। सपोज ये जो पॉइंट है ये पॉइंट सपोज N है, तो O से N तक आएंगे और फिर N से P तक आएंगे। तो ये देखा जाए तो ये जो एक्स वन है वो वास्तव में ओ एन ही है, यहाँ से यहाँ तक चलना और फिर N से P तक चलना। तो ये जो दूसरा कोऑर्डिनेट है वाई वन, ये कोऑर्डिनेट वास्तव में एन पी है, ये एन पी कोऑर्डिनेट है। इसी तरह से जो एक्स टू है, या एक्स टू देखेंगे तो ये यहाँ से यहाँ तक चलना, O से R फिर R से Q तक चलकर हम पॉइंट Q तक पहुंचेंगे। तो एक्स टू जो है वो ओ आर हो गया, और इसी तरह से जो वाई टू है वो आर क्यू हो गया है, वाई टू जो है वो आर क्यू है।
अब हम लाइन यहाँ देखिए कि ये जो एंगल है थीटा, ये भी वापस अगेन थीटा हुआ क्योंकि ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, क्योंकि ये लाइन इसके पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये एंगल थीटा है तो इस एंगल को भी थीटा होना पड़ेगा, इसलिए ये एंगल भी थीटा ही यहाँ मेंशन किया गया है। अब हम इस ट्राइंगल में कंसिडर करें, इस एंगल थीटा का टेंजेंट ले लेते हैं जो कि इस लाइन के स्लोप को रिप्रेजेंट करेगा। तो slope of the line will be equal to m equal to tan theta, और टेन थीटा इस ट्राइंगल में हम देख रहे हैं तो Q M upon P M होगा, तो इसको लिख देते हैं Q M upon P M. अब इसमें जो क्यू एम है, क्यू एम को हम लिख सकते हैं Q R minus M R, Q R minus M R divided by, और पी एम जो है इस पी एम को हम लिख सकते हैं एन आर, और एन आर को लिख सकते हैं O R minus O N, तो ये O R minus O N हो गया। अब क्यू आर कितना है, Q R, Q R definitely will be equal to Y two, तो ये तो वाई टू के इक्वल है। और इसी तरह से जो एम आर है, M R, this M R will be equal to P N, लेकिन पी एन जो है वो किसके इक्वल है, वाई वन के इक्वल है। इसी तरह से जो ओ आर है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस इस पॉइंट क्यू के एक्स कोऑर्डिनेट के इक्वल है, तो ये एक्स टू हो गया। सिमिलरली इधर देखिए हम, ये जो ओ एन है, ओ एन, इसकी वैल्यू हो गई एक्स वन, क्योंकि ये इस पी पॉइंट के एक्स कोऑर्डिनेट के इक्वल है। तो इस तरह से हम आसानी से लाइन का स्लोप कैलकुलेट कर सकते हैं in terms of the coordinates of P and Q. तो स्लोप हो गया y two minus Y one upon x two minus x one, यानी कि जो दो पॉइंट्स हमें लाइन पर दे रखे होंगे उन दोनों पॉइंट्स के जो वाई कोऑर्डिनेट्स है उनका डिफरेंस हम ले लेंगे और एक्स कोऑर्डिनेट्स है उनका डिफरेंस ले लेंगे और उनका रेशियो फाइंड आउट कर लेंगे जो कि उस लाइन के स्लोप को रिप्रेजेंट करेगा। लेकिन ये था अगर लाइन एक्यूट एंगल बना रही है with the positive direction of X axis. अब हम केस कंसीडर करते हैं, मान लीजिए लाइन जो है वो ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है with the direction of positive X axis. जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं ये लाइन जो है वो एक्स एक्सिस के साथ एंगल थीटा बना रही है और ये जो थीटा है ये ऑब्ट्यूस एंगल है, this is obtuse. और इस लाइन पर दो पॉइंट है यहाँ पर P और Q, और जो Q के कोऑर्डिनेट x to Y to और P के कोऑर्डिनेट x one Y one. अब ये x one Y one x two Y two इस फिगर में कौन सी डिस्टेंसेज है वो हम यहाँ से देख सकते हैं। ये जो एक्स टू है वो तो ये यहाँ से यहाँ तक ओ आर हो गई, तो इसको तो मैं कहूँ कि ये तो ओ आर है, और जो वाई टू है वो आर से क्यू तक की डिस्टेंस हो गई, यानी कि ये आर क्यू है।
इसी तरह से जो पॉइंट P है, यदि मैं यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देता हूँ यहाँ पर, तो मैं यहाँ से ये बता सकता हूँ कि ये जो x1 है वो वास्तव में यहाँ से O से यहाँ तक की डिस्टेंस है, यानी ON है। और इसी तरह से जो y1 है वो यहाँ से N से P तक की डिस्टेंस हो गई, यानी कि NP है। अब अगर ये एंगल थीटा है तो definitely this angle will be equal to 180 degree minus theta, क्योंकि ये दोनों एंगल एक स्ट्रेट लाइन की एक ही तरफ के एंगल है, तो ये 180 डिग्री माइनस थीटा हुआ। और अब चूंकि ये लाइन जो है वो पैरेलल है इसकी, क्योंकि यहाँ से इस पर परपेंडिकुलर, इस, इस पॉइंट P से हमने क्यू आर पर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया और क्यू आर जो है वो वाई एक्सिस के पैरेलल है, तो ये जो पी एम है वो इस एक्स एक्सिस के पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल हो गई, तो ये दोनों एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल एक दूसरे के कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। तो अगर ये 180 डिग्री माइनस थीटा है तो इसको भी 180 डिग्री माइनस थीटा होना पड़ेगा, तो ये 180 डिग्री माइनस थीटा है। अब इस triangle M Q M P में, in triangle Q M P, इस ट्राइंगल में हम tan of 180 degree minus theta ये कैलकुलेट कर सकते हैं, और ये हो जाएगा Q M upon M P, Q M upon M P. 180 degree minus theta, तो ये हो जाएगा minus tan theta is equal to Q M. अब क्यू एम को लिख सकते हैं हम Q R minus M R, ये हो जाएगा Q R minus M R divided by जो एम पी है, एम पी इसको लिख सकते हैं आर एन, और आर एन को लिख सकते हैं O N minus O R, तो ये हो गया O N minus O R और माइनस टेन थीटा। अब ये टेन थीटा जो है this is equal to the slope of the line, so ये माइनस एम हो गया। और Q R, Q R is equal to Y coordinate of this point Q, so it is equal to Y two, और एम आर, एम आर यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस है जो कि पी एन के इक्वल है, लेकिन पी एन जो है वो वाई वन के इक्वल है, सो ये वाई वन और ओ एन यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस इस पॉइंट पी के एक्स कोऑर्डिनेट के इक्वल है जो कि एक्स वन है, और ओ आर, ओ आर जो है इस पॉइंट क्यू का जो एक्स कोऑर्डिनेट है उसके इक्वल है, यानी कि एक्स टू के इक्वल है। अब यदि इस माइनस साइन को मैं इधर ले लूँ तो ये हो जाएगा y two minus y one divided by minus times of x one minus x two, और इसको यदि मैं फर्दर सोल्व करता हूँ तो वापस स्लोप का जो फॉर्मूला है वो वही आएगा जो हमने एक्यूट एंगल के केस में कैलकुलेट किया था। देखिए एक्यूट एंगल के केस में हमने देखा था कि slope of the line is equal to y two minus y one upon x two minus x one, और in case of, uh, angle theta ऑब्ट्यूस हो, उस समय भी हम देख रहे हैं कि जो स्लोप ऑफ द लाइन जो है वही y two minus y one upon x two minus x one आता है। तो अब हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि यदि किसी लाइन पर दो पॉइंट्स हमें दे रखे हैं और उनके कोऑर्डिनेट्स हमें मालूम है तो हम स्लोप आसानी से फाइंड आउट कर लेंगे। हमें इसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि वो जो लाइन है वो एक्यूट एंगल बना रही है या ऑब्ट्यूस एंगल बना रही है with the positive direction of x axis. Slope का फॉर्मूला सदैव यही लगेगा, m is equal to y two minus y one upon x two minus x one. अब हम इस फॉर्मूले की मदद से, अ, उन लाइंस का स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं जिनके, अ, किन्हीं दो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स हमें दे रखे हों। चलिए एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Find the slope of the line passing through the points three comma minus two and minus one comma four. तो सबसे पहले तो हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, रफली लाइन, लाइन की फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। मान लीजिए कि दो पॉइंट है इस पर, एक तो है थ्री कॉमा माइनस टू और एक पॉइंट है माइनस वन कॉमा फोर। और अब हमें इस लाइन का स्लोप फाइंड आउट करना है, तो इसको मैं कर देता हूँ एक्स वन वाई वन और इसको मैं कर देता हूँ एक्स टू वाई टू। अब हमारे पास जो स्लोप फाइंड आउट करने का जो फॉर्मूला है, slope of the line m is equal to y two minus y one upon x two minus x one. इसमें हम एक्स वन वाई वन किसी को भी ले सकते हैं, या तो इस पॉइंट को या इस पॉइंट को, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मैंने एक्स वन वाई वन इसको लिया है थ्री कॉमा माइनस टू को, इसी तरह से एक्स टू वाई टू जो है वो माइनस वन कॉमा फोर को लिया है। अब यहाँ हम वाई टू की वैल्यू रख देते हैं, वाई टू की वैल्यू यहाँ फोर है माइनस, फिर वाई वन की वैल्यू यहाँ माइनस टू है, तो ये माइनस टू ब्रैकेट में रख लेंगे, और एक्स टू, एक्स टू यहाँ से माइनस वन है, फिर माइनस, फिर एक्स वन, एक्स वन यहाँ पर थ्री है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, तो ये हो गया फोर प्लस टू यानी सिक्स, और अपॉन में हो रहा है माइनस का फोर। तो यहाँ से इसको यदि हम पूरा सिंप्लीफाई करते हैं तो slope of the line is equal to minus three point two. तो इस तरह से हम आसानी से उस लाइन का स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं जिस पर कि दो पॉइंट हमें दे रखे हैं। कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह का होता है कि जो लाइन पर जो पॉइंट्स है वो हमें इनडायरेक्टली गिवन होते हैं, जैसा कि आप इस क्वेश्चन में देख रहे हैं। Find the slope of a line which passes through the origin and the mid point of the line segment joining the points. तो यहाँ पर स्थिति ये है कि, अ, ये जो है सपोज ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है और इस पे एक तो जीरो कॉमा माइनस फोर में पॉइंट को हाईलाइट कर देता हूँ। तो suppose zero comma minus four यहाँ पर एक पॉइंट है और दूसरा जो पॉइंट है वो ये है एट कॉमा ज़ीरो, सपोज वो यहाँ है, और इन दोनों को मैं ज्वाइन कर देता हूँ यहाँ पर। पहला पॉइंट P जो है वो तो है ज़ीरो कॉमा माइनस फोर और दूसरा पॉइंट B है और उसके जो कोऑर्डिनेट है वो एट कॉमा ज़ीरो, और इन दोनों पॉइंट्स का जो मिड पॉइंट है, let us suppose mid point is M, तो इस M point के कोऑर्डिनेट हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं और with the help of section formula. इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि इस लाइन सेगमेंट के जो एक्सट्रीम एंड पॉइंट्स है P और B, इन दोनों को, इन दोनों के जो x coordinates है उनका एवरेज और y coordinates का एवरेज हम ले लेंगे, यानी कि x one plus x two upon two, eight plus zero divided by two. इसी तरह से ज़ीरो और माइनस फोर इसका सम करके अपॉन टू, इस तरह से कर लेंगे। तो इस मिड पॉइंट के हम कोऑर्डिनेट फाइंड आउट कर सकते हैं, जो यहाँ आ गए फोर कॉमा यहाँ आ रहा माइनस टू, तो ये मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो गई। अब now if this mid point is joined with the origin then we get a line and our purpose to find out the slope of this line. इसका स्लोप हमें फाइंड आउट करना है according to the question. Slope of a line which passes through the origin, यानी कि जो ओरिजिन से पास हो रही है और साथ ही P और B के जो मिड पॉइंट से पास हो रही है, तो हमें इस लाइन का स्लोप चाहिए। अब स्लोप निकालने के लिए हमें इस लाइन पर दो पॉइंट चाहिए, तो एक पॉइंट M तो ये रहा फोर कॉमा माइनस टू, दूसरा पॉइंट चूंकि लाइन ओरिजिन से पास हो रही है और ओरिजिन के कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो होते हैं, अब इसके बेसिस पर हम आसानी से इस लाइन का स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो slope of the line, slope m will be equal to y two minus y one upon x two minus x one. अब यहाँ हम एक्स वन वाई वन इसको ले लेते हैं, ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया। सिमिलरली इसको मैं कर देता हूँ एक्स टू वाई टू, क्योंकि O और M इन दोनों से पास होने वाली लाइन का स्लोप हमें फाइंड आउट करना है। तो O के कोऑर्डिनेट्स जो है उनको हम एक्स वन वाई वन और M के जो कोऑर्डिनेट्स है उनको हम एक्स टू वाई टू कर देते हैं। अब हम स्लोप निकाल सकते हैं। वाई टू की वैल्यू यहाँ पर माइनस टू है, तो minus two minus y one zero है। Similarly x two, x two यहाँ फोर है और एक्स वन जीरो है। अब इसको हम सोल्व कर लेंगे, ये आ रहा है माइनस हाफ, तो minus half is the slope of the line. और यहाँ हम ये देख सकते हैं कि ये जो स्लोप आ रहा है वो नेगेटिव है, it means this line is making obtuse angle with the positive x axis. और वो हम यहाँ आसानी से देख सकते हैं कि वो जो एंगल है with the positive direction of x axis वो ऑब्ट्यूस है। देखिए यहाँ पर ये जो लाइन है, this line is making an angle of an angle obtuse angle with the positive direction of x axis, इसीलिए स्लोप क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है।
एक और question, find the angle between the x axis and the line joining the points three comma minus one and four comma minus two. यानी कि एक लाइन है which is passing through these two points, एक तो three comma minus one, suppose three comma minus one एक पॉइंट यहाँ है और एक four comma minus two suppose point यहाँ है, और इन दोनों पॉइंट को यदि मैं ज्वाइन करता हूँ, एक इस पॉइंट को और एक इस पॉइंट को, इन दोनों पॉइंट को मैं ज्वाइन करता हूँ। चलिए इसको हम ज्वाइन कर लेते हैं एक लाइन के थ्रू। सपोज ये लाइन है और इस लाइन से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया दोनों पॉइंट्स को। इस लाइन की थिकनेस थोड़ी बढ़ा लेते हैं। ये लाइन है और ये जो दोनों पॉइंट्स है, एक तो पॉइंट ये है जो है three comma minus one, suppose this point is A और ये है थ्री कॉमा माइनस वन, और दूसरा जो पॉइंट है बी है और उसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो है फोर कॉमा माइनस टू। और अब हमें इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए जो लाइन बन रही है, ये लाइन एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है वो हमें पता लगाना है। यानी कि ये जो एक्स एक्सिस है इसकी जो पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ जो एंगल बन रहा है, ये एंगल थीटा कितना है ये हमें पता लगाना है। ये क्वेश्चन है। अब हम जो थीटा है उसका इस लाइन के स्लोप के साथ कुछ रिलेशन है, क्योंकि जो स्लोप होता है वो होता है टेन थीटा, एम जो होता है वो टेन थीटा। लेकिन हम एम इनडायरेक्टली अगर इस लाइन पर दो पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स हमें पता है तो हम एम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं, और यदि हमें एम की वैल्यू पता लग जाती है तो उसके बेसिस पर हम थीटा भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एम फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले एम जो है, slope of the line will be equal to y two minus y one upon x two minus x one, और यहाँ हम एक्स वन वाई वन किसी को भी कह देते हैं। सपोज इसको मैं कह देता हूँ एक्स वन वाई वन और इसको कह देता हूँ सपोज मैं एक्स टू वाई टू, ये एक्स टू वाई टू है। तो इसके बेसिस पर हम इसका स्लोप फाइंड आउट कर लेंगे। तो m will be equal to y two, y two यहाँ पर आ रहा है माइनस टू और माइनस वाई वन यहाँ पर है minus one divided by x two है यहाँ पर फोर और एक्स वन है यहाँ पर थ्री। इसको हम फर्दर सोल्व कर लेते हैं। ये होता है माइनस टू प्लस वन यानी कि minus one divided by one, यानी कि स्लोप आ गया माइनस वन। अब एम जो होता है वो होता है टेन थीटा, तो tan theta is equal to minus one और इसको लिख सकते हैं minus tan forty five degree. और यहाँ से पता लग रहा है चूंकि स्लोप नेगेटिव है तो इसका मतलब थीटा जो है ऑब्ट्यूस एंगल है। तो इस माइनस टेन फोर्टी फाइव डिग्री को हम ऐसे लिखेंगे tan of one eighty degree minus forty five degree, क्योंकि tan one eighty minus forty five will be equal to minus tan forty five, तो ऐसा लिख सकते हैं। अब हम दोनों जो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को कंपेयर करें तो यहाँ से कह सकते हैं कि जो थीटा है वो हो गया 180 डिग्री माइनस 45 डिग्री, यानी कि 135 डिग्री। तो this line which is passing through these two points is making an angle of 135 degree with the positive x axis measured along anti-clockwise direction. तो इस तरह से हम आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं which are related with the slope of a line. तो आज के इस वीडियो में आपने सबसे पहले तो जाना कि कोई भी लाइन पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बनाती है उस एंगल का जो टेंजेंट है उसे हम उस लाइन का स्लोप कहते हैं। और यदि उस लाइन पर कोई भी दो पॉइंट्स हमें दे रखे हैं, एक पॉइंट एक्स वन वाई वन, दूसरा पॉइंट एक्स टू वाई टू, तो ऐसी लाइन का जो स्लोप है हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं with this formula m is equal to y two minus y one upon x two minus x one. भले ही वो लाइन एक्यूट एंगल बना रही हो या ऑब्ट्यूस एंगल बना रही हो with the positive x axis. Thanks for watching this video.